दोस्तों, सबसे पहले आपको बताऊंगा कि कैसे आप फास्ट तरीके से अपना वॉच टाइम को कंप्लीट कर सकते हो। एंड दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज, आपको कौन सा मिस्टेक नहीं करना है जिससे आपको मोनेटाइजेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग कोई टिप्स एंड ट्रिक्स लगा के खुद से वॉच टाइम तो बढ़ा लेते हैं, लेकिन मोनेटाइजेशन में प्रॉब्लम हो जाती है, आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होता है। लेकिन दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखो, मैं आपको पूरी तरीके से एक्सप्लेन करके बताऊंगा कि कौन सा गलती करने से चैनल मोनेटाइज नहीं होता है। जब आप खुद से वॉच टाइम बढ़ाओगे तो आपको कौन कौन सा मिस्टेक नहीं करना है जिससे आपको फ्यूचर में कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। नहीं तो अगर आप वॉच टाइम बढ़ा लोगे टेढ़े मेढ़े तरीके से और कोई गलत तरीका का इस्तेमाल करते हो तो आपको मोनेटाइजेशन में प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। इसीलिए इस वीडियो को देखो, इस वीडियो में आपका सारा कंफ्यूजन दूर कर दूंगा कि कौन सा तरीका को अपनाना है वॉच टाइम के लिए और कौन सा तरीका को नहीं अपनाना है ताकि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हो, ठीक है। इसके अलावा ये भी बताऊंगा कि कैसे आप फास्ट तरीके से वॉच टाइम को complete कर सकते हो। दोस्तों सबसे पहले हम जान लेते हैं कि कैसे आप तेजी से वॉच टाइम बढ़ाओगे, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि कौन कौन सा मिस्टेक नहीं करना है ताकि आपको मोनेटाइजेशन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। तो वीडियो बिल्कुल भी लंबा नहीं करेंगे, चलिए बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि मैं अपने चैनल पर डेली तीन बंदे का प्रमोशन बिल्कुल फ्री में करता हूं। तो दोस्तों अगर आप भी चाहते हो अपने चैनल का प्रमोशन बिल्कुल फ्री में कराना तो उसके ऊपर मैं वीडियो बना के डाल दिया हूं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये वीडियो देखने के बाद जाके आप प्रमोशन वाले वीडियो को देख सकते हो, ठीक है। बाकी दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर देना। तो दोस्तों चलिए हम अब बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ। तो दोस्तों देखो सबसे पहले आपको करना क्या है, सबसे पहले मैं आपको बता दूंगा कि कैसे आप फास्ट तरीके से वॉच टाइम को बढ़ा सकते हो, ठीक है। इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि वॉच टाइम कहीं से भी बढ़ाओगे तो आपको बस कुछ मिस्टेक्स नहीं करना है जिससे आपको कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। नहीं तो मिस्टेक करोगे तो आपको मोनेटाइजेशन में प्रॉब्लम हो सकती है। दोस्तों सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे बिल्कुल ध्यान से देखो, यहाँ पे हम आ जाते हैं। सबसे पहले यहाँ पे ऑन कर देता हूँ अपना जो होता है यहाँ पे मोबाइल का स्क्रीन आपको यहाँ पे बगल में शो हो रहा होगा। दोस्तों सबसे पहले हम आते हैं यहाँ पे अपने यूट्यूब में, यहाँ पे यूट्यूब में आ चुके हैं। यूट्यूब में आने के बाद दोस्तों क्या करना है, आपको सबसे पहले आ जाना है यहाँ पे देखो कुछ इस प्रकार से इंटरफेस सबसे पहले हमारा खुल चुका है। अब गाइस क्या करेंगे, आपको आ जाना है यहाँ पे लाइब्रेरी में, ठीक है। एंड दोस्तों अब क्या करना है, यहाँ पे बिल्कुल ध्यान से देखो, आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा क्रिएट प्लेलिस्ट का, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे देखो ऑप्शन मिल रहा है प्लेलिस्ट का, ठीक है। तो किसी किसी का मोबाइल में एरो जो होता है धीरे धीरे करके नीचे होता है ऐसे ऐसे, ठीक है। लेकिन मेरा यहाँ पे कुछ इस प्रकार से दिखा रहा है, आप यहाँ पे देख लो। तो सिंपली हम क्या करेंगे, यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा न्यू प्लेलिस्ट का। आपको जिस प्रकार से ऑप्शन आ रहा है बस आपको यहाँ पे न्यू प्लेलिस्ट वाले ऑप्शन के ऊपर आपको आना है, ठीक है, ये वाले ऑप्शन पे। तो सिंपली हम इसके ऊपर यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों बिल्कुल ध्यान से देखो, आपके मोबाइल में जितना भी मतलब वीडियोस रहेगा, जो जो वीडियो का आपने वॉच किया है रिसेंट में, सारा का सारा वीडियो शो हो जाएगा, या तो आपके चैनल का रिसेंट का वीडियो यहाँ पे दिखने लगेगा, ठीक है। तो दोस्तों आपको करना क्या है, आपको वीडियो को सबसे पहले सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि आपको जो जो वीडियो पर वॉच टाइम बढ़ाना है, ठीक है, जैसे कि एग्जाम्पल के मैं दिखा देता हूँ कोई भी वीडियो को, आपको यहाँ से अपने वीडियो को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट कैसे करना है वो भी आपको बता दूंगा। आपका रिसेंट वीडियो वहाँ पे ऑटोमेटिक शो होगा, या तो अगर शो नहीं हो रहा है तो आप एक बार उसके ऊपर क्लिक करके बैक आ जाना, फिर से दूसरे वीडियो के ऊपर क्लिक करके फिर से बैक आ जाना। रिसेंट जो जो वीडियो होता है वो यहाँ पे शो होता है। तो एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ मार्क कर करके, जैसे कि मुझे ये सब वीडियोस पर वॉच टाइम बढ़ाना है, ठीक है। यहाँ पे बिल्कुल ध्यान से देख लो, वॉच टाइम बढ़ाना है। यहाँ पे मैं बहुत सारे वीडियोस को सिलेक्ट कर लिया हूँ।
सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों अब देखो, जैसे कि मैं सात वीडियो को यहाँ पे सिलेक्ट किया हूँ, यहाँ पे टोटल सात सिलेक्टेड दिख रहा है। अब आपको यहाँ पे कर देना है नेक्स्ट। जब आप नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे सबसे पहले टाइटल में डाल देना है, यहाँ पे लिखना है वॉच टाइम, ठीक है, यहाँ पे लिख देना है, सबसे पहले लिख देना है चार हज़ार, ठीक है, क्योंकि हमें फोर हज़ार घंटे का वॉच टाइम चाहिए तो यहाँ पे लिख देता हूँ फोर हज़ार मतलब फोर थाउजेंड। उसके बाद यहाँ पे लिख देता हूँ डब्ल्यू टी वॉच टाइम, ठीक है। इतना करने के बाद आपको यहाँ पे लिख देना है प्राइवेसी में जो दिख रहा है यहाँ पे प्राइवेट, आपको इसको कर देना है पब्लिश। आप में से बहुत सारे लोग अनलिस्टेड या तो प्राइवेट रखते हैं, अगर आप ऐसा करोगे तो कोई फायदा नहीं होगा, आपका वॉच टाइम काउंट नहीं होगा, क्योंकि मोनेटाइजेशन के लिए यूट्यूब पब्लिक वॉच आवर्स चाहिए, पब्लिक का वॉच आवर्स चाहिए, ठीक है। आपको यहाँ पे पब्लिक रखना है, अनलिस्टेड वॉच आवर्स नहीं चाहिए, प्राइवेट वॉच आवर्स नहीं चाहिए, सिर्फ और सिर्फ पब्लिक वॉच आवर्स चाहिए, जो कि हमने यहाँ पे कर रखा है। करने के बाद दोस्तों आपको कर देना यहाँ पे क्रिएट, ठीक है। जब आप क्रिएट करोगे तो आपका प्लेलिस्ट रेडी हो जाएगा। यहाँ पे देख लो बिल्कुल ध्यान से, चार हज़ार डब्ल्यू टी ये हमारा नया प्लेलिस्ट बन के रेडी हो चुका है। अब इसी से आपको वॉच टाइम बढ़ाना है और ड्रॉप नहीं होगा, उसके लिए क्या करना पड़ेगा वो भी आपको बताऊंगा। दोस्तों आपको सबसे पहले करना क्या है, आपको यहाँ पे अपने अकाउंट को स्विच कर लेना है, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ की आपको अपने अकाउंट को स्विच कर लेना है, चैनल का अकाउंट। जैसे कि मैं अपने चैनल का अकाउंट को यहाँ पे स्विच कर लेता हूँ, दूसरे चैनल पर यहाँ पे विजिट कर लेता हूँ, कोई भी अल्टरनेट या तो कोई फेक आईडी पे यहाँ पे मैं विजिट कर लिया हूँ, ठीक है। विजिट करने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, बिल्कुल ध्यान से समझो मेरी बात को। आपको आ जाना है अपने यहाँ पे प्ले स्टोर पे। प्ले स्टोर पे आने के बाद आपको यहाँ पे एक कोई वीपीएन को इंस्टॉल कर लेना। जैसे कि मैं यहाँ पे सिक्योर वीपीएन को इंस्टॉल कर लिया हूँ, तो आप भी इस वीपीएन को चाहो तो इंस्टॉल कर लेना। इंस्टॉल करने के बाद गाइस आपको यहाँ पे कर लेना है इसको ओपन। जब आप इसको ओपन करोगे तो कुछ टर्म एंड कंडीशन का परमिशन मांगा जाएगा, तो सिंपली इसको एक्सेप्ट करना है। एक्सेप्ट करने के बाद दोस्तों थोड़ा सा यहाँ पे लोड ले रहा है, थोड़ा सा हम यहाँ पे वेट कर लेते हैं कुछ सेकंड के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा टेस्टिंग कनेक्शन स्पीड हो रहा है, थोड़ा सा वेट करना है, उसके बाद ऑटोमेटिक ये कनेक्ट हो जाएगा। ओके तो गाइस यहाँ पे ऐड आ चुका है, ऐड को कर देते हैं स्किप, और यहाँ पे हमारा हो चुका है कनेक्ट। कनेक्ट नहीं हुआ है, कनेक्ट का ऑप्शन आ रहा है, इसके ऊपर हम यहाँ पे क्लिक करता हूँ और अलाउ कर देता हूँ, तो कनेक्टेड करके लिखा हुआ आ चुका है। अब हमारा ये वीपीएन कनेक्ट हो चुका है, ठीक है। सबसे पहले आपको वीपीएन को कनेक्ट करना है। कनेक्ट करने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, बिल्कुल ध्यान से देखो। सबसे पहले तो आपने अकाउंट को स्विच कर लिया है, आपका चैनल का अकाउंट स्विच कर लिया है, कोई भी अल्टरनेट आईडी ले लिए है। लेने के बाद आपको फिर से यूट्यूब में आना है और यहाँ पे आपको सर्च कर देना है अपने चैनल का नाम। आपका जो भी चैनल का नाम है आपको सर्च कर देना है। जैसे कि मैं लिख देता हूँ अरविंद पंडित, मुझे उस चैनल पर वॉच टाइम बढ़ाना था, ठीक है। तो सिंपली यहाँ पे कर देता हूँ, सर्च कर दिया हूँ। सर्च करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, थोड़ा सा यहाँ पे वेट करना है, थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा, ठीक है। थोड़ा सा वेट कर लेते हैं क्योंकि मेरा नेटवर्क का इशू है, इसलिए मेरे यहाँ पे प्रोसेसिंग ले रहा है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे हमारा चैनल आ चुका है तीन नंबर पे, ये वाला चैनल मेरा है 1.1 के सब्सक्राइबर, ठीक है। अब क्या करेंगे, इस चैनल पर यहाँ पे सिंपली से हम विजिट हो लेंगे। विजिट होने के बाद दोस्तों अब अब क्या करना है, थोड़ा सा यहाँ पे लोडिंग होने देते हैं क्योंकि मेरे नेटवर्क का बहुत ज़्यादा इशू है, इसलिए बहुत धीरे धीरे काम कर रहा है। तो चलिए थोड़ा सा लोडिंग लेने देते हैं। तो गाइस यहाँ पे हमारा चैनल जो है ये ओपन हो चुका है, पूरी तरीके से लोडिंग ले लिया है। यहाँ पे देख सकते हो इस चैनल पे मेरे कितने सब्सक्राइबर है, 1.1 के प्लस सब्सक्राइबर है, ठीक है। यहाँ पे देखो अब क्या करना है, आपको सिंपली यहाँ पे स्क्रॉल करना है। यहाँ पे आपको जो दिख रहा है ऑप्शन, यहाँ पे होम, वीडियो, शॉर्ट्स, प्लेलिस्ट, इस प्रकार से, तो आपको यहाँ पे आ जाना है प्लेलिस्ट पे, ठीक है। यहाँ पे आने के बाद दोस्तों देखो आपके चैनल पर जितना भी प्लेलिस्ट रहेगा सारा का सारा शो हो जाएगा।
पहला तो हमारा है यहाँ पे गेम का ये वाला जो मैंने पहले बनाया था, और अभी जो रिसेंट बनाया हूँ यहाँ पे देखो ये वाला है 4000 वॉच टाइम, ठीक है, ये वाला। तो सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखो ऑप्शन मिल जाएगा बहुत सारा, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे कर देना है प्ले ऑल वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक, ठीक है। लेकिन सिर्फ इतना करने से कुछ नहीं होने वाला है, यहाँ पे इसके ऊपर कर देते हैं क्लिक। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखो सबसे पहले ऐड आ चुका है, तो ये ऐड तो आएगा ही क्योंकि ये चैनल मोनेटाइज है, जिस चैनल पर मोनेटाइज नहीं होगा उस पर आपको काम करना है। अब गाइस क्या करना है, बिल्कुल ध्यान से देखो, सबसे पहले ऐड को करते हैं स्किप। स्किप करने के बाद आपको थोड़ा नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है, फिर आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखो नीचे की तरफ यहाँ पे ऑप्शन मिल रहा है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे देख लो बिल्कुल ध्यान से, यहाँ पे जो आपको दिख रहा है ना इस प्रकार से, यहाँ पे देखो ये वाला, तो आपको यहाँ पे एक एरो बना हुआ मिल जाएगा, यहाँ पे देखो इस, यहाँ पे कुछ इस प्रकार से, ठीक है। तो आपको इसके ऊपर यहाँ पे क्लिक कर देना है। जब आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार से सारा का सारा वीडियोस आ जाएगा, जो जो वीडियो को आपने सिलेक्ट किया है, जो जो प्लेलिस्ट में लिए हो, सारे के सारे वीडियो यहाँ पे आ चुका है। तो गाइस अब आपको क्या करना है, देखो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलता है, ठीक है, इस प्रकार से। तो आपको यहाँ पे सबसे पहला वाला जो ऑप्शन मिल रहा है देखने को, यहाँ पे देखो ये वाला ऑप्शन, आपको इसके ऊपर टैप कर देना है सिंपली, ठीक है। यहाँ पे जो दिख रहा है इसके ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखो ये डार्क हो गया, ये हाईलाइट हो गया ज्यादातर, ठीक है। तो गाइस अब क्या करना है, आपको इसको छोड़ देना है, ठीक है, क्वालिटी लो करके छोड़ देना है और मोबाइल को रख देना है। और इसी प्रकार से अब क्या करना है, इतना करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे जो शेयर वाला ऑप्शन दिख रहा है इसके ऊपर क्लिक करके इसका लिंक को कर लेना है कॉपी। कॉपी करने के बाद आपको अगर आपके पास चार पांच मोबाइल है तो सारे मोबाइल में सेंड करना है। उसके बाद वीडियो को प्ले करके आपके सामने जो ऑप्शन मिलेगा ना ये वाला, देखो ये लूप कहा जाता है, इसके ऊपर क्लिक करके रख देना है। ऐसे में क्या होगा कि आपका वीडियो चलते रहेगा, चलते रहेगा, चलते रहेगा। अगर आप चार पांच मोबाइल में ऐसा करके रख देते हो तो काफी तेजी से पांच गुना आपका जो वॉच टाइम होता है वो इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप काफी फास्ट तरीके से वॉच टाइम इंक्रीज कर सकते हो। ऐसा नहीं कि आपका एक दिन में या दो दिन में हो जाएगा, लेकिन पहले के कंपेरिजन से बहुत ही फास्ट तरीके से होगा। तो ये वाला तरीका को यूज करके वॉच टाइम काफी तेजी से इंक्रीज कर सकते हो। और दोस्तों एक चीज का बात हमेशा ध्यान में रखना कि डेली आपको हिस्ट्री को क्लियर कर लेना है, ठीक है। आपका यूट्यूब का जो हिस्ट्री है उसको क्लियर कर लेना है, इससे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। एंड दोस्तों अब बात करते हैं क्या कि आपको क्या क्या करना चाहिए ताकि आपको मोनेटाइजेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। सबसे पहले आपको खुद के चैनल से वॉच नहीं करना है, आपका जो चैनल है उसी चैनल से, उसी आईडी से खुद की वीडियो को वॉच नहीं करना है। एक ही मोबाइल से आप वॉच कर सकते हो, जब तक आपका चैनल मोनेटाइज नहीं है तब तक आप एक ही आईडी से वॉच कर सकते हो, लेकिन खुद के चैनल से खुद की वीडियो को वॉच नहीं करना है, चाहे मोनेटाइज हो या ना हो, यूट्यूब के पॉलिसी के खिलाफ है, ठीक है। बाकी दोस्तों आप कोई भी ट्रिक लगाओ, कहीं से भी वॉच टाइम बढ़ाओ, कुछ भी करो, आपको मोनेटाइजेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, कोई दिक्कत नहीं है। बेफिक्र होकर वॉच टाइम बढ़ाओ, लोग आपको फालतू में बेकार के डराते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। बस आपको एक ही चीज का ध्यान में रखना है कि आपको खुद के अकाउंट से, मतलब खुद के चैनल से खुद की वीडियो को नहीं देखना है। इसके अलावा आप कोई भी ट्रिक लगाओ, कहीं से भी वॉच टाइम बढ़ाओ, इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। यूट्यूब को बस पब्लिक वॉच आवर चाहिए चार हजार घंटे का, ठीक है। तो आपका डाउट क्लियर हो गया होगा और ये भी पता चल गया होगा कि कैसे फास्ट तरीके से वॉच टाइम कंप्लीट करते हैं। और दोस्तों अगर आप चाहते हो बिल्कुल फ्री में अपने चैनल का प्रमोशन कराना, तो सिंपली से आप ये वाले वीडियो को देखो। ये वीडियो देखने के बाद बहुत ही आसानी से आप अपने चैनल पर सब्सक्राइबर काफी तेजी से इंक्रीज कर सकते हो।